Hello friends and welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब लोग? आज अपन लोग बात करने वाले हैं बजाज की तरफ से प्लेटिना 110 के न्यू मॉडल के बारे में, क्योंकि यार इसी सेगमेंट में आपको हीरो की तरफ से पैशन एसटेक देखने को मिलती है, होंडा की तरफ से आपको लीवो देखने को मिल जाती है और टीवीएस की तरफ से आपको स्टार सिटी देखने को मिलती है। और इन तीनों ही बाइक में आपको काफ़ी अच्छे फीचर्स देखने को मिलते हैं, लुक वगैरह भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है और सबसे ज़्यादा फीचर्स आपको पैशन एसटेक में देखने को मिलते हैं। और यही रीज़न है कि 110 सीसी सेगमेंट में सबसे ज़्यादा सेलिंग पैशन एसटेक की है। तो यार जैसा कि अभी दिसंबर चल रहा है, यानी कि इस ईयर की एंडिंग है और 2023 के स्टार्टिंग में सभी कंपनियां अपनी बाइक्स के न्यू मॉडल को लॉन्च करेंगी, यानी कि आपको प्लेटिना 110 का न्यू मॉडल भी देखने को मिलेगा और प्लेटिना 110 के न्यू मॉडल में आपको काफ़ी अच्छे फीचर्स देखने को मिलेंगे और कुछ मेजर अपडेट भी देखने को मिल सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इन्हीं के ऊपर बात करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा देख लें और इसी तरह बाइक की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए गाइस आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। प्लेटिना 110 के न्यू मॉडल में आपको बिल्कुल ही न्यू डिजाइन के टैंक काउल देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि पैशन एसटेक में आपको टैंक काउल देखने को मिलते हैं, होंडा लीवो में आपको टैंक काउल देखने को मिलते हैं। तो इसके न्यू मॉडल में भी आपको बिल्कुल ही न्यू डिजाइन के टैंक काउल देखने को मिल जाएंगे, जिसके कारण इसका लुक पहले से काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर, पहले से काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव होने वाला है। इसके अलावा इसमें आपको थोड़ी से ज़्यादा वाइड टायर्स देखने को मिलेंगे। इसमें आपको फ्रंट में 80 सेक्शन का 17 इंच का ट्यूबलेस टायर और रियर में आपको 90 सेक्शन का 17 इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाएगा। तो रियर के साइड में आपको थोड़ी सा ज़्यादा वाइड टायर देखने को मिलने वाला है, जिससे इसकी ब्रेकिंग इम्प्रूव होने वाली है, स्टेबिलिटी इम्प्रूव होने वाली है और कॉर्नर रिस्पॉन्स भी पहले से काफ़ी बेहतर हो जाएगा। बाकी फ्रंट लुक के बारे में बात कर लें तो फ्रंट में आपको हेडलैम्प की डिज़ाइन पहले से सिमिलर देखने को मिलेगी। हाँ, एलईडी की डिज़ाइन आपको थोड़ी सी डिफरेंट देखने को मिल सकती है। बाकी रियर के साइड में आपको वही टेल लाइट देखने को मिलेगी और इंडिकेटर्स आपको बल्ब में ही देखने को मिल जाएंगे। और इसमें आपको स्टैंडर्ड सिंगल चैनल एबीएस देखने को मिल सकता है, क्योंकि इसमें आपको पहले भी एबीएस देखने को मिलता था, लेकिन फिर कंपनी ने उस मॉडल को डिसकंटिन्यू कर दिया था। तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि इसके न्यू मॉडल में आपको एबीएस देखने को मिल जाए। बाकी इंजन आपको पहले से सिमिलर देखने को मिलेगा, इंजन में आपको कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिलने वाला है। गियरबॉक्स आपको पहले से सिमिलर देखने को मिलेगा, सस्पेंशन आपको पहले से सिमिलर देखने को मिलेंगे, माइलेज आपको पहले से सिमिलर देखने को मिल जाएगा।
और बात कर लें अगर इसकी प्राइस के बारे में तो मान के चलिए कि इसकी प्राइस यहाँ पर लगभग में दो से लेकर तीन हज़ार रुपये तक इंक्रीज़ होने वाली है और बदले में आपको इसमें काफ़ी सारे मेजर अपडेट देखने को मिल जाएंगे। एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट के बारे में बात कर लें तो प्लेटिना 110 का न्यू मॉडल आपको फरवरी या फिर मार्च तक इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकता है। तो इस बाइक के बारे में यही न्यूज़ मुझे आपसे शेयर करनी थी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, राइट सेफ, जय हिंद।